नमस्ते, आप सभी को स्वागत है एक नए क्लास ट्वेल्थ का स्टूडेंट और इस बार बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, तो प्लीज़ आप लोग एक बार इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ का हिंदी का ऐसे क्वेश्चन बताऊंगा जो बार बार पूछा जाता है। तो प्लीज़ आप लोग एक बार इस क्वेश्चन को जरूर देखिए और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और साथ में यही बताइएगा कि टोटल क्वेश्चन आपको कितना सही हुआ। तो क्वेश्चन है, साहित्य लहरी के रचनाकार है सूरदास, नाभादास, तुलसीदास, कबीरदास। तो आपको पता होना चाहिए कि जो साहित्य लहरी है वह सूरदास के है, इसका ऑप्शन ए सही होगा। क्वेश्चन दो है, प्रगीत और समाज शीर्षक निबंध किस पुस्तक से लिया गया है? प्रगीत और समाज किससे लिया गया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन है वाद विवाद संवाद, दूसरी परंपरा की खोज, कविता की नई नए प्रतिमान, इतिहास और आलोचना। तो इसका होगा वाद और संवाद, वाद विवाद और संवाद। जूठन क्या है? रेखा चित्र है, शब्द चित्र है, कहानी है, आत्मकथा है। तो आपको याद होना चाहिए कि जूठन है जो आत्मकथा है, ठीक है ना, ऑप्शन सी सही होगा। फोर क्वेश्चन है, मल्लज ने किस विषय में एमए किया था? हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, बंगला। तो चार के आपको आंसर होगा, याद रखिएगा मल्लज जी ने अंग्रेजी भाषा में एमए किए थे, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर फाइव है, हंसते हुए मेरा अकेलापन के लेखक कौन है? मोहन राकेश, मल्लज, उदय प्रकाश, अज्ञेय। तो आपको पता होना चाहिए कि हंसते हुए मेरा अकेलापन ये किनका है? तो ये मल्लज का है, ठीक है, ऑप्शन बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, त्रिछ कहानी किस प्रकार की है? उत्तर आधुनिक त्रसादी, उत्तर आधुनिक कॉमेडी, सुखनी सुखनांतिकी, हंसी लाने वाली। तो छह के आंसर आपको सही होगा ऑप्शन नंबर उत्तर आधुनिक त्रसादी के, ठीक है, ये होगा छठा के ऑप्शन ए सही होगा। लाइक शेयर कर दीजिएगा जो भी स्टूडेंट है। और क्वेश्चन नंबर है सात, किस पाठ में उक्ति आई है जहां भय है वहां मेघा नहीं हो सकती है? ओ सादा नीरा, अर्धनारीश्वर, सिपाही की मां, शिक्षा। तो सात के आपको आंसर होगा और यह बात शिक्षा में कही गई है, ठीक है। शिक्षा शीर्षक निबंध किसने लिखा है? अजय कृष्णमूर्ति, उदय प्रकाश, रामधारी सिंह दिनकर, अज्ञेय जी। तो आपको पता होना चाहिए कि जो शिक्षा है, ठीक है, यह किसका है? तो ये जय कृष्णमूर्ति जी का है। ऑप्शन नंबर एट का सही होगा ऑप्शन ए, ठीक है, क्वेश्चन एट का। जायसी किस शाखा की कवि थे? ज्ञान मार्गी, प्रेम मार्गी, राम मार्गी, कृष्ण मार्गी। जायसी के बाद पूछ रहा है कि किस शाखा की कवि थे, तो नौ के आपको आंसर होगा, याद रखिएगा यह प्रेम मार्गी कवि थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस है, सत्संग में किनकी अभिरुचि थी? तुलसीदास, सूरदास, कबीरदास, जयशंकर। तो दस के आपको आंसर होगा, याद रखिएगा कि सत्संग में किनकी अभिरुचि थी? तो यह है सूरदास, ऑप्शन बी। देखिए आप क्वेश्चन सही से देखते हैं ना तो बहुत अच्छे से आप एग्जाम में सही कर लीजिएगा, ठीक है ना। और पिछले बार भी लाइव क्लास में लिया था एग्जाम के समय, तो उसमें से सारा क्वेश्चन उसी से आया था, ठीक है ना। तो प्लीज़ आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिए इस क्लास को, और जो भी क्लास लेंगे उसको ज़रूर देखिए, ताकि आपको एग्जाम में विभाजक जितना आपको बनाना हो उतना बना सके, ठीक है। किसने सूरदास से कहा कि सूर भगत व लीला वर्णन करे है कि ऐसो घिघियात काहे हो कुछ, यानी किसने सूरदास से कहा कि सूर, सूर भगत व लीला वर्णन करो है ऐसे घिघियात काहे हो कुछ, ये कौन कहा था? गुरु वल्लभाचार्य, गुरु विठलनाथ, गुरु रामानंद, गुरु अग्रदास। तो ग्यारह के आंसर याद रखिएगा, ग्यारह के आपको सही होगा ऑप्शन नंबर ए गुरु वल्लभाचार्य, ठीक है। सूरदास किस भाषा की कवि थी? संस्कृत है, संस्कृत, ब्रजभाषा, अवधी, मैथिली। तो बारह के आंसर आपको सही होगा ऑप्शन नंबर बी ब्रजभाषा। तेरह है तुलसीदास के दीक्षा गुरु के नाम बताइए। वल्लभाचार्य, नरहरिदास, विठलदास, इनमें से सभी। तो याद रखिएगा तेरह के आपको ऑप्शन सही होगा, जो इसका गुरु थे किनका? तुलसीदास के दीक्षा गुरु यह थे नरहरिदास, ऑप्शन बी सही होगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं चौदह, चित्ररेखा किस कवि की रचना है? मलिक मोहम्मद जैसी, मा-, गजानन माधव, मुक्तिबोध, जयशंकर प्रसाद, रघुवीर सहाय। तो चौदह के आंसर आपको सही होगा चित्ररेखा मलिक मोहम्मद जायसी जी का है, ठीक है। नवादास किस युग के भक्ति कवि थे? आधुनिक काल, श्रृंगार काल, वीरगाथा काल, भक्ति काल। तो पंद्रह के आपको ऑप्शन सही होगा भक्ति काल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, बालकृष्ण भट्ट किस युग के साहित्यकार थे? भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद युग, प्रगतिवाद युग। तो सोलह के आंसर सही होगा बालकृष्ण भट्ट भारतेंदु युग के थे, ऑप्शन ए सही होगा, ठीक है। बातचीत शीर्षक निबंध का निबंधकार कौन है? ये सभी जानते हैं, बालकृष्ण भट्ट, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। उसने कहा था शीर्षक कहानी की रचयिता कौन है? अठारह के क्वेश्चन है, उसने कहा था कहानी का लेखक कौन है? तो आपको पता होना चाहिए ये गुलेरी जी है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी। और चंद्रधर शर्मा गुलेरी का मूल निवास यानी ये मूल निवास कहाँ के थे? तो उन्नीस का आपको आंसर है, ऑप्शन है जय लमही वाराणसी, कदमकुआ पटना, सिमरिया बेगूसराय बिहार और गुलेर कांगड़ा हिमाचल प्रदेश। तो उन्नीस का सही होगा गुलेर कांगड़ा हिमाचल प्रदेश का गुलेरी जी का नाम जन्म हुआ था, ठीक है। याद रखिएगा ऑप्शन डी उन्नीस का। संपूर्ण क्रांति शीर्षक भाषण किसने दिया था? जयप्रकाश नारायण जी, इंदिरा गांधी, भगत सिंह। इसमें ए ही सही होगा, जेपीजे यानी जयप्रकाश नारायण जी, ठीक है।
इक्कीस क्वेश्चन है, चरम व्यक्तिकता ही परम सामाजिकता है, सामाजिकता है, यह किस पाठ की कवि है बताइए। इक्कीस का आंसर आपको सही होगा, याद रखिएगा यह किस पाठ की पंक्ति है, ये कभी नहीं पंक्ति होनी चाहिए था। तो इक्कीस का आंसर सही होगा जूठन, शिक्षा, प्रगीत और समाज, तो इसका ऑप्शन सी ही सही होगा। किस पाठ में कहा गया है जिस पुरुष में नारीत्व नहीं वह अपूर्ण है? पूर्ण नारीश्वर अर्धनारीश्वर में कहा गया है, ठीक है ना, अर्धनारीश्वर जिसका लेखक आपको पता है कौन है। तो क्वेश्चन है कि अर्धनारीश्वर शीर्षक पाठ का लेखक यानी निबंधकार कौन है? तो रामधारी सिंह दिनकर, याद रखिएगा। अज्ञेय का पूरा नाम क्या है? अज्ञात, सचिनानंद, हीरानंद, वत्सायन अज्ञेय, हीरानंद वत्सायन अज्ञेय, सचिनानंद वत्सायन अज्ञेय। सचिनानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी इसका पूरा नाम है। पच्चीस है, किस, किस पाठ में आया है? तीन बज गया है, चार बज गया है और ग्यारह बज गया है, यह आया है, याद रखिएगा, रोज पाठ में, ठीक है। किस पाठ की उक्ति है विपत्तियां व्यक्ति को पूर्ण बनाने वाली होती है? वो सादा नीरा, एक लेख और एक पत्र, प्रगीत और समाज, अर्धनारीश्वर। तो छब्बीस का आंसर सही होगा, एक लेख और एक पत्र, भगत सिंह। एक लेख और एक पत्र शीर्षक का लेखक कौन है? भगत सिंह, आजाद जी, भगवत चरण वोहरा, चंद्रमा सिंह। तो भगत सिंह ऑप्शन ए सही होगा। वो सादा नीरा निबंध का निबंधकार का नाम बताइए। तो अट्ठाईस का आंसर होगा जगदीश चंद्र माथुर, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामधारी सिंह दिनकर, नामवर सिंह। तो अट्ठाईस का होगा कि ओ सादा नीरा, आपको पता है कि जगदीश चंद्र माथुर जी है। चौड़ कैसे ताल है? उथले, चौड़े, गहरे, लबालब। तो उनतीस का आंसर होगा उथले। कौन होगा? उथले। लाइक शेयर कर दीजिएगा जो भी स्टूडेंट है प्लीज। अगला क्वेश्चन है थर्टी, सिपाही की माँ कौन थी? चुन्नी, बिस्नी, किशन, मुन्नी। तो तीस का आंसर सही होगा। सिपाही की बहन की बात पूछे तो मुन्नी याद रखिएगा, माँ पूछे तो बिस्नी, ठीक है, और बहन मुन्नी। भूषण को भूषण की उपाधि किसने दी थी? छात्र छत्रपति शिवाजी ने, महाराज छत्रसाल ने, राजा रुद्र शाह ने, औरंगजेब ने। तो इकतीस को होगा राजा रुद्र शाह ने, ऑप्शन सी, भूषण का भूषण की उपाधि दी थी। जयशंकर प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? आगरा, आगरा, लखनऊ, इलाहाबाद, वाराणसी। तो देखिए अब बत्तीस का आंसर होगा जयशंकर प्रसाद का जन्म वाराणसी में हुआ था। अब पुत्र वियोग शीर्षक कविता में सुभद्रा कुमारी चौहान किस पुस्तक से ली गई है? पुत्र वियोग, सुकुल, मुकुल, फुकुल, कुकुल। तो तैतीस के आंसर होगा मुकुल से, ठीक है। प्रकृत वर्णन से संबंधित कविता है गांव का घर, उषा, साकेत, हार जीत। तो चौंतीस का होगा यह उषा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, जन जन का चेहरा एक शीर्षक कविता की रचयिता कौन है? जन जन की चेहरा किसका है? गजानन माधव मुक्तिबोध का ही है, ऑप्शन ए सही होगा। अधिनायक शीर्षक कविता के कवि के नाम बताइए। रघुवीर सहाय, ज्ञानेंद्र पति, अशोक वाजपेयी, विनोद कुमार शुक्ल। तो छत्तीस का आंसर सही होगा, याद रखिएगा रघुवीर सहाय जो अधिनायक का है, ठीक है। कवि रघुवीर सहाय का जन्म कहाँ हुआ था? इटरासी मध्य प्रदेश, पटना बिहार, वाराणसी उत्तर प्रदेश, लखनऊ और उत्तर प्रदेश। तो सैंतीस का आंसर याद रखिएगा लखनऊ और उत्तर प्रदेश। प्यारे नन्हे बेटे कविता में लोहा किसका प्रतीक है? धर्म का, कर्म का, मशीन का, युद्ध का। तो अड़तीस का होगा कर्म का प्रतीक है। प्यारे नन्हे बेटों को कविता किस संग्रह से ली गई है? वह आदमी नया गर्म कोट पहनकर चल गया, विचार की तरह सब कुछ होना बचा रहेगा, अतिरिक्त नहीं, इनमें से कोई नहीं। उनचालीस का आपको ऑप्शन सही होगा, सब कुछ होना बचा रहेगा, ऑप्शन बी सही होगा। चालीस है, खेत रहना शब्द का अर्थ होता है खेत में रात्रि विश्राम करना, मारा जाना, खेत में निवास करना, खेत में हिंगाई जोताई करना। तो चालीस के आंसर सही होगा मारा जाना, ऑप्शन बी सही होगा। इकतालीस है, हार जीत कविता कवि का नाम बताइए। हार जीत कविता के जो कवि है उसका नाम बताइए। तो इकतालीस का आपको आंसर सही होगा, ऑप्शन है अरुण कमल, अशोक वाजपेयी। तो हार जीत आपको पता है कि हार जीत किनका है, तो अशोक वाजपेयी जी का है, ठीक है। गांव का घर शीर्षक कविता के कवि के नाम बताइए। ज्ञानेंद्र पति, अशोक वाजपेयी, विनोद कुमार शुक्ल, रघुवीर सहाय। गांव का घर, तो जो गांव का घर कविता है उनका लेखक होगा, आपको पता होना चाहिए। बयालीस का क्वेश्चन का आंसर एक सही होगा, ज्ञानेंद्र पति, ठीक है। पहला सम्मान ज्ञानेंद्र पति को कब दिया गया था? 2005, 2006, 2007, 2008 में। इसका आंसर सही होगा, याद रखिएगा पहला सम्मान कब दिया गया था? 2006 में। पेशगी शीर्षक कहानी के रचयिता के नाम बताइए। Jiddu Krishnamurti, Anton Chekhov, Henri Lopes, Guy de Maupassant. तो चौवालीस का आंसर होगा हेनरी लोपेज, ऑप्शन सी सही होगा। कंकाल उपन्यास किस कवि का रचय रचना है? कंकाल उपन्यास शमशेर बहादुर सिंह, जयशंकर प्रसाद, गजानन मुक्तिबोध, रघुवीर सहाय। इसका आंसर होगा जयशंकर प्रसाद के। ठीक है, लाइक शेयर कर दीजिएगा जो भी स्टूडेंट है प्लीज। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, सब्ज बाग दिखाना मुहावरा का अर्थ होता है। सब्ज बाग दिखाना मुहावरा का अर्थ होता है झूठ बोलना, ठगना, लालच होना, डरना, व्यर्थ का बात करना। तो छियालीस का आंसर सही होगा, याद रखिएगा बी, लालच देना। अपने पैर पर खड़ा होना, दूर जाना, स्वावलंबी हो, स्वावलंबी होना, प्रिय होना, सुंदर होना। इसका ऑप्शन बी सही होगा, स्वावलंबी होना। गाल बजाना मुहावरे का अर्थ होता है टिंग हाँकना, उदास होना, चाल चलना, शर्म करना। अड़तालीस के याद रखिएगा, गाल बजाना मुहावरे का अर्थ डींग हाँकना, उदास होना, चाल चलना, शर्म करना। तो अड़तालीस का आंसर होगा, याद रखिए, गाल बजाना, तो सभी जानता है डींग हाँकना। उनचास क्वेश्चन है, जी चुराने के अर्थ होता है दिल चुरा लेना, किसी काम से भागना, दिल हर लेना, प्यार हो जाना। तो उनचास का आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर बी, किसी काम से भागना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पचास है, ईंट का जवाब पत्थर से देना मुहावरे का अर्थ होता है किसी को दुष्टता को करारा जवाब देना, पीटना, ईंट चलाना, झगड़ा करना। यही होगा ऑप्शन ए सही होगा, किसी को दुष्टता को करारा जवाब देना। तो आई होप कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और टोटल 50 क्वेश्चन था जो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो प्लीज़ आप लोग ये बताइए कि आउट ऑफ 50 में कितने क्वेश्चन आप सही किए। मुझे उम्मीद है कि आप 50 में 50 क्वेश्चन सही किए होंगे अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो। तब तक के लिए इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।